Hello and good evening everyone. आज के लेक्चर में हम equation of motion and Liouville's theorem के बारे में पढ़ेंगे। लियोविलीज थ्योरम के बारे में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं इसके दोनों पार्ट्स के बारे में, तो आज हम equation of motion के बारे में पढ़ेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले फर्स्ट ऑफ ऑल आपको पॉइजन ब्रैकेट के बारे में पता होना चाहिए, पॉइजन ब्रैकेट लिखना आना चाहिए, कैसे पॉइजन ब्रैकेट को हम लिखते हैं। तो ए इंटू बी का पॉइजन ब्रैकेट हम कैसे लिखेंगे? ए इंटू बी का पॉइजन ब्रैकेट हमने यहाँ पे लिखा curly A by curly Q I into में curly B by curly P I. अब हम ठीक इसका रिवर्स कर देंगे, माइनस ये जो क्यू आई है ये बी, आ, करली बी आई के नीचे चला जाएगा और पी आई है वो करली ए आई के नीचे चला जाएगा। तो ऐसे हम पॉइजन ब्रैकेट को लिखते हैं। यहाँ पे हम इसका यूज करेंगे। तो यहाँ पे हमने मान लिया कि डी हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन है या फिर डेंसिटी है, और डेंसिटी किसका फंक्शन है हमारे पास, क्यू का, पी का, और साथ के साथ ये टाइम के ऊपर भी डिपेंड कर रही है। क्यू क्या है यहाँ पे, पोजीशन है, और पी क्या है यहाँ पे, मोमेंटम, और टी क्या है, टाइम। तो हमारे पास डेंसिटी किसका फंक्शन हो गया यहाँ पे, क्यू का, पी का और टी का। अब हम इसका टाइम के रिस्पेक्ट में अगर डेरिवेटिव कर दें तो हमारे पास क्या आ जाएगा, D by D T equal to, आ, पहले डी का क्यू के रिस्पेक्ट में करेंगे तो curly D by curly Q I into में अब क्यू का करेंगे टाइम के रिस्पेक्ट में curly sorry D Q by D T plus अब डी का पी के रिस्पेक्ट में curly D by curly P, और अब पी का टाइम के रिस्पेक्ट में curly P by sorry D P by D T plus में सेम एज इट इज हम टाइम के साथ करेंगे तो क्या आ जाएगा, curly D by curly T और इनटू में डी टी और साथ में टी के रिस्पेक्ट में डी टी, और यहाँ से ये डी टी से डी टी कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास क्या बच जाएगा, ये बाकी टर्म बच जाएगी। और यहाँ पे इस टर्म को हम क्या लिख सकते हैं, ये टर्म हमारे पास क्या है, D Q by D T. और क्लासिकल मैकेनिक्स में हम इसको कैसे लिख सकते हैं, क्लासिकल मैकेनिक्स में हम लिखते हैं क्यू आई डॉट ऐसे लिखते हैं। और इस टर्म को हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे ये टर्म क्या है हमारे पास, D P by D T, means P का हमने टाइम डेरिवेटिव कर रखा तो पी को हम कैसे लिख सकते हैं, ऐसे लिख सकते हैं। और क्यू आई और पी आई की वैल्यू होती है हमारे पास क्लासिकल हैमिल्टोनियन होते हैं, और इनकी जो वैल्यू होती है क्या होती है, क्यू आई डॉट की वैल्यू होती है हमारे पास curly H by curly P I, और जो पी आई की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, पी आई की वैल्यू होती है हमारे पास minus curly H by curly Q I. P I के नीचे हमने क्यू आई लिखा, याद करने का तरीका, क्यू आई के नीचे हमने पी आई लिखा। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस ये वाली जो टर्म है इसकी जगह हम क्यू डॉट पुट करेंगे यहाँ पे, और यहाँ पे हम क्या पुट करेंगे, पी डॉट पुट करेंगे, और बाद में जो क्यू डॉट और पी डॉट है उसकी जगह हम क्या पुट करेंगे, ये वाली टर्म यहाँ पे पुट कर देंगे। तो पुट करने के बाद हमारे पास क्या आएगा वो भी हम देख लेते हैं।
तो हमारे पास ये इक्वेशन आ जाएगी। यहाँ पे ये इक्वेशन कैसे है ये एक बार फिर से मैं बता देता हूँ। तो हमने यहाँ पे इक्वेशन नंबर वन थी, इसका टाइम डेरिवेटिव किया। टाइम डेरिवेटिव करने के बाद हमारे पास ये इक्वेशन आएगी। इस इक्वेशन में हमने क्या किया, जो curly Q by curly T है इसको हम क्या लिख सकते हैं, क्यू डॉट लिख सकते हैं। और क्यू डॉट की हमारे पास क्या वैल्यू होती है, curly H by curly P I. Classical Hamiltonian का यूज किया हमने यहाँ पे। और इस पॉइंट को, आ, ये जो टर्म है इसको क्या लिख सकते हैं, डीपी बाय डी टी। इसको हमने लिखा पी डॉट, और पी डॉट की क्लासिकल हैमिल्टोनियन में क्या वैल्यू होती है, curly H by curly P I. तो इस टर्म की जगह हम ये वाली टर्म पुट कर देंगे और पी आई की जगह हम ये वाली टर्म पुट कर देंगे। पुट करने के बाद हमारे पास ये इक्वेशन आएगी और यहाँ पे ये dt से dt cancel हो जाएगा, ये टर्म इनटू में आएगी। तो हमारे पास ये इक्वेशन आएगी और ये जो साइन है वो माइनस का आएगा हमारे पास। और ये वाली जो टर्म है इस टर्म को अब हम क्या लिख सकते हैं, इस टर्म को हम लिख सकते हैं, ये पॉइजन ब्रैकेट बन रहा है यहाँ पे, तो किस चीज का डी और एच का पॉइजन ब्रैकेट बन रहा है। अगर मैं इसका क्यू और पी के रिस्पेक्ट में अगर वापस खोलूं तो हमारे पास क्या आएगा, ये वाली ही टर्म आ जाएगी। तो इस टर्म को हम मैं क्या लिख सकता हूं, पॉइजन ब्रैकेट लिख सकता हूं ऐसे, D H into Q P equal to ये D by D into D T और साथ में ये वाली टर्म यहाँ पे आ जाएगी curly D by curly T, और यहाँ पे आएगा हमारे पास बीच में पॉजिटिव साइन। और जो डी बाई डी टी है इसको हम ऑलरेडी जो लियोविल्स थ्योरम का जो फर्स्ट पार्ट था principle of conservation of density in phase space, तो ये वाला जो पार्ट है D by D T equal to zero, ये हम ऑलरेडी प्रूव कर चुके हैं। तो ये वाला जो पार्ट है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो ये वाला पार्ट हम कैसे लिख सकते हैं, curly T by curly, so curly D by curly T plus में D into H equal to zero. और मैं इस पार्ट को उस तरफ लेके जाऊं तो क्या हो जाएगा, curly D by curly T और इसको लिख देंगे equal to minus D into में एच। ये हमारे पास क्या आ गई, equation of motion. I hope आपको ये टॉपिक समझ आया हो। Thank you.